हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज के इस वीडियो में मेरे पास है Tata Punch का pure rhythm variant and ये rhythm pack के साथ आता है। टाटा ने हर वेरिएंट के लिए एक स्पेशल पैक लॉन्च कर रखे हैं, तो ये इसका rhythm pack इसमें इंस्टॉल्ड है। तो आज आपको इसमें दिखाता हूँ क्या-क्या चीज़ें एक्स्ट्रा मिलती हैं एंड क्या-क्या चीज़ें इस वेरिएंट में ऑफर की जाती हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। स्टार्ट करें फ्रंट लुक से, तो फ्रंट से आप चेकआउट कर सकते हैं कि इसमें आपको जो डी आर एल्स हैं वो ऑफर किए जाते हैं, बट हेलोजन में ऑफर कर करे जाते हैं। सारी लाइट्स इसकी हेलोजन में आपको देखने को मिलेंगी। हेडलैम्प्स भी आपके हेलोजन के इसमें देखने को मिलेंगे। फॉग लाइट्स की हाउसिंग है, फॉग लैम्प्स नहीं देखने को मिलेंगे क्योंकि बेस वेरिएंट है एंड पैक के साथ भी नहीं आते हैं अनफॉर्चुनेटली। यहाँ पे आप देख सकते हैं हॉर्न की एक ग्रिल है, बाकी टाटा की पियानो ब्लैक वाली फिनिश की ग्रिल इसमें आपको देखने को मिलती है। एंड ये इस कलर में पर्टिकुलर काफ़ी अच्छा जा रहा है ये ब्लैक का ट्रीटमेंट। यहाँ पे आप देख सकते हैं नॉर्मल हेलोजन हेडलैम्प्स है, कुछ खास थ्रो इन हेडलैम्प्स का होता नहीं है तो मैं आपको बता ही सकता हूँ क्योंकि वही 55 वॉट वाले बल्ब्स हैं, तो एकदम एवरेज थ्रो ही होगा इन लाइट्स का। बाकी अब साइड प्रोफाइल की बात करें तो आपको देख सकते हैं कुछ ऐसी साइड प्रोफाइल है, काफ़ी एसयूवी वाली फील देती है कार डेफिनेटली एंड साइड से काफ़ी ऊंची भी है। आप देख सकते हैं व्हील्स इसमें वैसे 15 इंचेस के मिलते हैं जो कि काफ़ी अच्छी बात है एंड इसको आपको अपग्रेड या कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं इन व्हील्स में। आप चाहें तो बस व्हील कैप चाहें तो लगा सकते हैं, बाकी कोई ज़रूरत नहीं इन व्हील्स में कुछ करने की। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैट ब्लैक में आपको देखने को मिलते हैं O R V Ms, turn indicators भी उसी पे देखने को मिल जाते हैं। तो आपको जो है सारी चीज़ें यहाँ से कोई नहीं बता पाएगा कि ये बेस वेरिएंट है। बाकी आप नीचे यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं, प्लास्टिक की क्लैडिंग है एंड नीचे आप देख सकते हैं 187 एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस है, तो वो भी काफ़ी अच्छी है। एसयूवी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखते हैं माइक्रो एसयूवी के तो काफ़ी अच्छी है। अब बात करते हैं रेयर लुक की, तो आपको एक्सटीरियर्स में कुछ इस पैक में नहीं देखने को मिलता है खास, केवल इंटीरियर्स में चेंजेस होते हैं। तो एक्सटीरियर्स में आप देख सकते हैं कुछ ऐसा लुक है। मुझे लुक तो काफ़ी पर्सनली पसंद आता है इस कार का। एंड आप देख सकते हैं जो टेल लैम्प्स हैं वो एलईडी में नहीं है, हेलोजन में ही है, टोटली हेलोजन है। टॉप वेरिएंट्स में जो है आपके आएंगे वो एलईडी में, बट इस वेरिएंट में नहीं आते हैं। बाकी दो पार्किंग सेंसर्स देखने को मिलते हैं, पार्किंग कैमरा वगैरह नहीं है इस वेरिएंट में। एंड ये वेरिएंट 6,70,000 का पड़ता है, तो उस अकॉर्डिंग तो इसमें जो फीचर्स मुझे दिख रहे हैं वो ठीक है, ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे आपको एक रायनो देखने को मिलता है। बाकी वोकल फॉर लोकल की बैजिंग अब सारी टाटा कार्स पे आने लगी है, बट टेक्निकली ये वोकल फॉर लोकल है नहीं, मतलब पार्ट्स तो बाहर से ही आते हैं, बट एट एंड टाटा की कार है तो लिख तो सकते ही हैं। बाकी अब मैं इसका बूट स्पेस आपको दिखा देता हूँ, तो 365 लीटर्स के अराउंड का बूट स्पेस है जो कि काफ़ी बड़ा है, मोर देन इनफ है। मतलब इस बूट को देख के लगता है हाँ कार में स्पेस मैनेजमेंट बहुत अच्छा किया गया है टाटा ने, इसमें बहुत ही अच्छा किया है। बाकी पार्शियल ट्रे भी है इसमें, तो ये सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से फिनिश्ड हैं। यहाँ पे आपको बूट का जो हैच है उस पर भी आपको क्लैडिंग देखने को मिलेगी, जिससे आपको वो ना लगे कि कॉस्ट कटिंग कहीं पे की गई है, तो वो काफ़ी अच्छा मुझे लगा। बाकी अब बात करते हैं इसकी कीज़ की, तो की देख के आप डेफिनेटली थोड़ा डिसअपॉइंट होंगे, ना ही फ्लिप की है ना ही कोई इसमें central locking है। I think अब जो है central locking बेस वेरिएंट में भी देनी चाहिए कंपनीज़ को, ब्रांड्स अभी नहीं देते हैं, तो मुझे ये थोड़ा सा लगा कि हाँ ये होना चाहिए था, rhythm पैक में एटलीस्ट दे देना चाहिए था। बाकी आप देख सकते हैं इसका डोर ओपन करेंगे तो आपको इसमें चाबी लगा के ही डोर ओपन करना पड़ेगा, तो ये आपको टू थाउजेंड्स की याद दिला देगा दोबारा से। बाकी अब मैं दिखाता हूँ तो आगे आपको डोर में यहाँ पे दो power windows हैं, पीछे आपको हाथ वाले वो भी पीछे जाऊँगा तो दिखाऊँगा, वो भी काफ़ी ओल्ड स्कूल फील कराते हैं। तो कुछ चीज़ें नेगेटिव ज़रूर हैं, बट प्राइसिंग भी काफ़ी लो रखी है कार की, तो उस अकॉर्डिंग आप इसमें एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी ओ आर वी एम से एडजस्ट करने के लिए आपको ऐसे टच करके करना पड़ेगा। तो पंच में कई जगह कॉस्ट कटिंग काफ़ी ज़्यादा हुई है। आप देख सकते हैं यहाँ पे डोर बिन्स बड़े साइज़ के हैं, अम्ब्रेला होल्डर वगैरह है इस वेरिएंट में, तो मतलब प्रैक्टिकलिटी में तो कोई इसमें कमी नहीं है, बट हाँ फीचर्स में डेफिनेटली ये कार, ये वेरिएंट काफ़ी कम है। एंड पंच में आप ओवरऑल देखेंगे तो कॉस्ट कटिंग कई जगह की है टाटा ने। आप देख सकते हैं यहाँ पे हाइट एडजस्टमेंट सीट भी नहीं है, तो एट एंड बेस वेरिएंट है तो उसमें आप एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हैं। बाकी आप देख सकते हैं यहाँ पे मोड्स के ऑप्शन है, बाकी आपका एक ऑटो स्टार्ट स्टॉप वाला बटन है। अब मैं आपको फुट एरिया दिखा देता हूँ। तो फुट एरिया आप देख सकते हैं कि इसमें डेड पेडल डेफिनेटली दिया हुआ है, तो वो एक काफ़ी अच्छा टच है, तो वो मुझे काफ़ी पसंद आया। बाकी अब इसकी की मैं लगाता हूँ तो यहाँ पे एक रिंग लगाई हुई है लाइट की, तो वो काफ़ी अच्छा है, रात में आपको ईजी पड़ेगा की लगाने के लिए। बाकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आप देख सकते हैं अल्ट्रोस जैसा ही है, एंड ये टोटली एनालॉग है, बीच में एक डिजिटल वाला आपको स्क्रीन देखने को मिलेगी, तो कुछ ऐसा आपको लेआउट देखने को मिल जाएगा। बाकी आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिलते हैं rhythm पैक में, अगर आप rhythm नहीं लेंगे तो वो नहीं मिलेंगे आपको, तो ये एक एडिशन है rhythm पैक का। एंड थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ आपको ऊपर देने पड़ते हैं इन फीचर्स के लिए, तो ये आप देख सकते हैं। बाकी स्टीयरिंग में एडजस्टमेंट दिया हुआ है तो वो सही है, बेस वेरिएंट में भी दिया गया है, तो आपको स्टीयरिंग का एडजस्टमेंट अपने अकॉर्डिंग आप इसमें फाइंड कर सकते हैं। ये मुझे काफ़ी सही लगा। कुछ कुछ चीज़ें अच्छी हैं, बट कई जगह डेफिनेटली कुछ चीज़ें नेगेटिव भी हैं, तो वो मैं आपको बताते चल रहा हूँ। बाकी आप देख सकते हैं यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में बेसिक इन्फॉर्मेशन सारी मिल जाएगी, instant fuel economy, average mileage क्या दे रही है car, odometer, trip meter, basic सारी इन्फॉर्मेशन इसमें आपको देखने को मिल जाएगी। एंड किस मोड में कार है वो भी देखने को मिल जाएगी, सिटी में है, इको में है, वो सारी चीज़ें इसमें मिल जाएंगी देखने को। बाकी अब मैं दूसरी चीज़ों के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो स्टॉक है लाइट से रिलेटेड, एंड ये रहा आपका स्टॉक वाइपर्स से रिलेटेड, तो ये आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पे आपको फिजिकल कीज़ देखने को मिलती हैं क्योंकि टच स्क्रीन नहीं है, तो यहाँ पे आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलता है। इसमें ब्लूटूथ है, रेडियो है, ऑक्स है, यूएसबी है, ये सब आप यूज़ कर सकते हैं।
एंड रिवर्स गियर लगाने पे पार्किंग सेंसर की गाइडलाइंस भी दिखाती हैं इस स्क्रीन में, तो ये एक अच्छा मुझे टच लगा। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको लगेगा ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है, बट नहीं, ये मैनुअल एसी है, लेकिन इसको ऐसे डिज़ाइन किया गया है कि ऑटोमेटिक वाले ही लेआउट में इसको पूरा डाल दिया गया है। एंड मुझे काफ़ी अच्छा टच लगा, काफ़ी प्रीमियम लग रहा है, क्योंकि वो वन टू थ्री फोर वाला अब काफ़ी पुराने ज़माने का लगता है। तो टाटा ने यहाँ पे कुछ नया ट्राई किया एंड डेफिनेटली अप्रिशिएट करता हूँ मैं इस चीज़ को, मुझे काफ़ी सही लगा ये टच। बाकी कूलिंग वगैरह तो सेम ही रहने वाली है, उसे कोई खासा फ़र्क नहीं पड़ने वाला टॉप और बेस वेरिएंट में। बाकी आपको यहाँ पे ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट है, मैं इसको ओपन कर देता हूँ पहले। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यूएसबी है एंड ऑक्स का केबल देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं, वहाँ पे काफ़ी डार्क है तो दिखाई नहीं दे रहा है एक्चुअली। बाकी फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन है, क्रोम वगैरह नहीं है इस वेरिएंट में उस पर। यहाँ पे आपको ट्राई में वो वाली जो डिज़ाइन है वो देखने को मिलेगी इंटीरियर्स में भी। बाकी ग्लव बॉक्स काफ़ी स्पेशियस है, बट डेफिनेटली बेस वेरिएंट है तो लाइट वगैरह नहीं है इसमें, लेकिन स्पेशियस बहुत है, तो स्पेस काफ़ी अच्छा है, आपका सामान काफ़ी अच्छे से आ जाएगा। यहाँ पे आपको चार्जिंग सॉकेट मिलेगा, आगे की तरफ नहीं मिलेगा इस वेरिएंट में। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं आर्मरेस्ट वगैरह नहीं है, बाकी दो बॉटल होल्डर्स हैं एंड पीछे के लिए कोई भी बॉटल होल्डर इधर नहीं है सेंटर कंसोल में। तो यहाँ पे आप ऐसे देख सकते हैं टिकट होल्डर है। बाकी ड्राइवर साइड सनवाइज़र में कोई वैनिटी मिरर नहीं है, लाइट्स आपकी हेलोजन है, एलईडी देनी चाहिए अब टाटा को। यहाँ पे आप देख सकते हैं को ड्राइवर साइड भी नहीं है कोई वैनिटी मिरर एंड आईआरवीएम आपका मैनुअली भी एडजस्टेबल नहीं है डे नाइट के लिए। तो ये मुझे काफ़ी मिस आउट लगा, क्योंकि आज के टाइम में ये बहुत ज़रूरी है। हाई बीम से आदमी परेशान हो जाएगा अगर इसमें मैनुअली डिमिंग वाला है ही नहीं फीचर, तो ये टाटा को ज़रूर ध्यान देना चाहिए, इस लेवल की कॉस्ट कटिंग नहीं होनी चाहिए। बाकी मैं रेयर डोर की बात बताऊँ तो यहाँ पे आपको white treatment as it is जैसे आगे है एंड चार स्पीकर्स देखने को मिलते हैं इस वेरिएंट में एंड हाथ वाला सिस्टम देखने को मिलेगा आपको। तो मुझे लगता है rhythm pack में एटलीस्ट ये पीछे वाले पावर विंडोज़ भी ऑफर कर देने चाहिए थे। एंड मुझे लगता है अब सारे ही ब्रांड्स को ऑल्टो और क्विड जैसी कार्स को अगर छोड़ दिया जाए तो मुझे लगता है बाकी पाँच से छः लाख वाली हर कार में एटलीस्ट चार पावर विंडोज़ तो हर वेरिएंट पे आनी चाहिए। आप लोग का क्या कहना है इस बात पे, मुझे ऐसा पर्सनली लगता है। बाकी अब मैं आपको स्पेस दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पेस के मामले में पंच बिल्कुल डिसअपॉइंट नहीं करेगी आपको, स्पेसिंग काफ़ी अच्छी है यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं मेरे लिए काफ़ी अच्छी स्पेसिंग है, मेरी हाइट फाइव नाइन है एंड तीन लोग यहाँ पे बैठ सकते हैं, वाइड कार है। एंड यहाँ पे आपको कोई एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं है, कैबिन लाइट नहीं है बीच में। तो ये सारी चीज़ें डेफिनेटली इस वेरिएंट में आपको लगेगा कि हाँ बेस वेरिएंट है कार। तो ओवरऑल मैं कंक्लूजन की बात करूँ तो डेफिनेटली छः लाख सत्तर हज़ार पैंसठ हज़ार में आपको ये डील मिल रही है, तो कोई ऐसी बुरी डील नहीं है, एक डिसेंट डील है। क्योंकि आप इस प्राइसिंग में क्या खरीदेंगे, सेलेरियो खरीदेंगे या स्विफ्ट का बेस वेरिएंट खरीदेंगे या मैग्नाइट वगैरह पे जाएंगे, उनको मैं वैसे ही नहीं रेकमेंड करता वन लीटर इंजन की वजह से। तो इसमें आपको इंजन का पावर भी एडिक्वेट मिलेगा, सबसे अच्छी बात फाइव स्टार सेफ्टी मिलेगी। तो सेफ्टी के लिए डेफिनेटली इस कार को आपको प्रेफर करना चाहिए एंड काफ़ी वैल्यू फॉर मनी चीज़ है। तो डेफिनेटली आप इस पर भी जा सकते हैं अगर आपको पंच लेना है। एंड वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।